नमस्कार मैं हूँ अर्जिता और आप देख रहे हैं इंडिया पबलिक खबर यू तो भारत विभिनताओं वाला देश है यहां हर राजी की अपनी अलग सांस्कृतिक, राजनीतिक और एतिहासिक पहचान है यही नहीं सभी जगा की बोलियां भी अलग है इसके बावजूद हिंदी भारत में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाशा है जब भी बात देश की उठती है तो हम सब एक ही पंक्ती दोराते हैं हिंदी हैं हम वतन हैं हिंदो सता हमारा यह पंक्ती हम हिंदोस्तानियों के लिए अपने आप में एक विशेश महत्व रखती हैं हिंदी हिंदोस्तान की पहचान है यही वज़ा है कि राश्रुपिता महत्मा गांधी ने हिंदी को जन्मानस की भाशा कहा था उन्होंने 1918 में आयोजित हिंदी साहित्य सम्मीलन में हिंदी को राश्र भाशा बनाने के लिए कहा था भारत में हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है आज की स्खास पेशकर्ष में जानेंगे हिंदी दिवस के महत्व, इसके इतिहास और हिंदी के राश्भाशा बनने के सफर के बारे में स्वतंतृता के युद्ध से ही देश के लिए एक भाशा का आहवान किया गया था स्वतंतृता प्राप्ति के बाद भारत सरकार ने देश के मात्र भाशा को एक आदर्श रूप देने के लिए एक लक्षय निर्धारित किया और लेखन में मानकी करण लाने के लिए देवनागरी लिपी का उपियोग करते हुए व्याकरण और ओर्थोग्राफी का लक्षय निर्धारित किया 6 दिसंबर 1946 को आजाद भारत का सम्विधान तयार करने के लिए सम्विधान सभा का गठन हुआ सम्विधान में विभिन नियम कानून के अलावा नए राष्ट्र की आधिकारिक भाषा का मुद्दा भी एहम था क्योंकि भारत में सैकडों भाषाएं और हजारों बोलिया थी काफी विचार विमर्ष के बाद 14 सितंबर 1949 को सम्विधान सभा ने देवनागरी लिपी में लिखी हिंदी को अंग्रेजी के साथ राष्ट्र की आधिकारिक भाषा के तौर पर स्वीकार किया बाद में जवाहलान नहरू सरकार ने इस एतिहासिक दिन के महत्व को देखते हुए हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया पहला आधिकारिक हिंदी दिवस 14 सितंबर सन 1953 को मनाये गया था लेकिन जब राजभाषा के रूप में हिंदी को चुना गया तो और गैर हिंदी भाषी राजे खासकर दक्षिन भारत के लोगों ने इसका विरोध किया जिसके फल्स्वरोब अंग्रीजे को भी राजभाषा कदर जा देना पड़ा जब अंग्रेजी को आधिकारिक भाषा के तौर पर हटाने का वक्त आया तो देश के कुछ हिस्तों में विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया दक्षिन भारती राजियों में हिंसक प्रदर्शन हुए तमिलनाडू में जनवरी 1965 में भाषा विवात को लेकर दंगे भड़क उठे उसके बाद केंद्र सरकार ने सम्विधान संशोधन करके अंग्रेजी को हिंदी के साथ भारत की आधिकारिक भाषा बनाय रखने का प्रस्ताव पारित किया आधिकारिक भाषा के अलावा भारत के सम्विधान की आठवी अनुसूची में 22 भाषाई शामिल है हर साल 14 सितंबर से 21 सितंबर तक हिंदी दिवस के अवसर पर राज भाषा सप्ताह या हिंदी सप्ताह मनाया जाता है इस सप्ताह में विभिन प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है इसका मूल उद्यश ये केवल हिंदी दिवस तक इसे सीमित न करके लोगों के बीच हिंदी भाषा के विकास की भावना को बढ़ाना है हिंदी और अन्य भाषाओं के प्रती लोगों को प्रेरित करने के लिए हिंदी दिवस पर भाषा सम्मान पुरसकार दिया जाता है ये सम्मान विशेश लेखकों को भारतिय भाषाओं में उल्लेखनिय योगदान के लिए और शास्त्रिय और मध्यकालीन साहित्य में योगदान के लिए हर साल दिया जाता है तक नीकी और विज्ञान के क्षेत्र में हिंदी भाषा को आगे बढ़ाने के लिए राज भाषा गौरव पुरसकार और वो संस्था जो हिंदी भाषा में अपने कारियों को करके अच्छी प्रगति हासल करती है उसे राज भाषा कीर्थी पुरसकार से सम्मानित किया जाता है विश्व की दूसरी सबसे बड़ी भाषा है हिंदी चीनी भाषा के बाद ये विश्व में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा है भारत और अन्य देशों में 7 करोण से ज्यादा लोग हिंदी बोलते हैं इसे पढ़ते हैं और लिखते भी हैं इतना ही नहीं फिजी, मौरीशस, गुयाना, सुरीना जैसे दूसरे देशों की अधिकतर जनता हिंदी बोलती है भारत से सटे नेपाल की भी कुछ जनता हिंदी बोलती है 1952 में उपयोग की जाने वाली भाषा की आधार पर ये विश्व में पाँचवे स्थान पर थी 1980 के आसपास वो चीनी और अंग्रेजी के बाद तीसरे स्थान पर आ गई 1991 में ये पाया गया कि हिंदी बोलने वालों की संख्या पूरे विश्व में अंग्रेजी भाषियों की संख्या से अधिक है जो मध्यम वर्ग के एक विशाल छेत्र को अपने में समेटे हुए है इस मध्यम वर्ग की क्रय शक्ति पिछले कुछ सालों में काफी बढ़ी है। क्योंकि वो अपने साथ अंग्रेजी लेकर आई थी। क्योंकि विश्व के लगभग डेज़ साथ अंग्रेजी लेकर आई थी। इसका जीता जाकता उधारण है। जिरासिक पाग जैसी बेहद लोगप्रिय फिल्म जिसे हिंदी में डब किया गया। इसके हिंदी संस्क्रण ने सिर्फ भारत में इतने पैसे कमाई जितने अंग्रेजी संस्क्रण ने पूरी दुनिया में नहीं कमाई। बीसवी सदी के अंतिम दो दशकों में हिंदी का अंतर राश्रिय विकास बहुत तेजी से हुआ है। वेब, विज्यापन, संगीत, सिनेमा और बाजार के क्षेत्र में हिंदी की मांग जिस तेजी से बढ़ी है वैसी किसी और भाषा में नहीं है। विश्व के लगभग 1500 विश्व विद्यालेओं और सैकलो छोटे बड़े केंद्रों में विश्व विद्याले स्थर से लेकर शोध के स्थर तक हिंदी के अध्यान अध्यापन की व्यवस्था हुई है। विदेशों से 25 से ज्यादा पत्र पत्रिकाएं लगभग नियमित रूप से हिंदी में प्रकाशित हो रही है। काफी तेज है। ध्यान, योग, आसन और आयुरवेद विशियों के साथ साथ इनसे संबंधित हिंदी शब्दों का भी विश्व की दूसरी भाशाओं में विले हो रहा है। भारतिय संगी, हस्त कला, भोजन और वस्तरों की विदेशी मांग जैसी आज है पहले कभी नहीं थी। लगभग हर देश में योग, ध्यान और आयुरवेद के केंद्र खुल गए हैं जो दुनिया भर के लोगों को भारतिय संस्रुती की और आकर्शित करते हैं। ऐसी संस्रुती जिसे पाने के लिए हिंदी के रास्ते से ही पहुँचा जा सकता है। भारतियों ने अपनी कड़ी मेहनत, प्रतिभा और कुशागर बुद्धी से आज विश्व के तमाम देशु की उन्नती में जो सहायता की है। उससे प्रभावित होकर सभी ये समझ गए हैं कि भारतियों से अच्छे संबंध बनाने के लिए हिंदी सीखना कितना जरूरी है आज हिंदी ने अंग्रेजी का वर्चस्व तोल डाला है। करूडों की हिंदी भाशी आबादी, कंप्यूटर का प्रयोग अपनी भाशा में कर रही है। अंग्रिद और महान भाशा है। तथा अनेक प्रकार का ज्यान सभी देशों से जरूर लेने चाहिए, मगर उनका प्रचार मात्री भाशा के द्वारा ही करना चाहिए। इसलिए हमें भी अपनी मात्री भाशा हिंदी को निरंतर आगे बढ़ाने की दिशा में कारे करना चाहिए। ताकि हमारी हिंदी जैसी सरस, सहच और वैज्यानिक भाशा की महत्ता सर्फ हिंदी दिवस तक सीमित ना रहकर विश्व पतल पर उन्नती करती रहे। इस खास पेशकश में फिलाल इतना ही।